हेलो फ्रेंड्स, आज मैंने सोचा कि कुछ हटके फ्लेवर बनाना चाहिए, तो आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ मैंगोबेरी केक की रेसिपी। तो अब आप सोच रहे होंगे कि मैंगोबेरी केक कैसे, तो यहाँ स्ट्रॉबेरी फ्लेवर में मैंने अपनी स्पॉन्ज को किया है रेडी और इसे मैं कट लगा रही हूँ। पहले तो डोम शेप वाला जो एरिया है उसे कट करके बिल्कुल ही हटा दूँगी, उसका आज मैं यूज़ नहीं करने वाली हूँ। और इसके बाद इसकी तीन लेयर में हम कट लगाएंगे। एक्चुअली आज ये सस्ते बजट वाली केक है, तो इसके लिए मैंने इसे पाँच इंच के cake tin में बेक कर लिया और यहाँ इस तरह से इसे कट लगा रही हूँ। तो यहाँ मेरी स्पॉन्ज एकदम परफेक्ट बेक हुई है। इसे मैंने बिना ओवन का और बिना अंडे का बेक किया है और आप देख सकते हैं कितनी जालीदार है हमारी स्पॉन्ज। तो इस तरह से हल्के हाथों से मैं इसकी कटिंग लगा रही हूँ, क्योंकि आज मैंने इसे कर दिया था ओवर बेक। एक्चुअली मैं केक को चढ़ा करके चली गई घर के दूसरे काम को करने, चूँकि आज संडे था तो काफ़ी ज़्यादा काम रहता है। तो यहाँ इस तरह से इसका क्रम थोड़ा सा ज़्यादा निकला। अब क्या करना है, मैंने दो फ्लेवर में अपने whipping cream को तैयार की है, एक तो मैंगो फ्लेवर में और दूसरा स्ट्रॉबेरी फ्लेवर में। तो इस तरह से जब हमारे पास एज अ होमबेकर हम कोई ऑर्डर लेते हैं और सस्ती बजट का जब केक आता है, तो उस दौरान अपने केक को कैसे तैयार करना है ये आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। और आज की जो ये केक है ये ढाई सौ रुपये वाली केक है। तो इसमें पहली लेयर में मैंने यहाँ strawberry aroma का यूज़ किया और दूसरी लेयर में भी हम लोग क्रश का यूज़ करेंगे, सॉरी अरोमा नहीं, क्रश का यूज़ किया। और साथ ही साथ हमें करते जाना है क्रम कोटिंग, ताकि जब हम फाइनल फ्रॉस्टिंग करें तो उस दौरान हमारा जो स्पॉन्ज का क्रम्स है वो whipping cream के ऊपर नहीं दिखनी चाहिए। अगर ऐसा दिखा तो हमारा काम मैशी हो जाता है, फिर वो प्रॉपर फिनिशिंग हम अपने केक को नहीं दे पाते हैं। यहाँ फिर से मैंने क्रीम को कर लिया है अप्लाई और अब इसमें जो फाइनल हमारा लेयर था उसे मैंने पलट करके इस तरह से लिया है, यानी स्पॉन्ज का जो निचला हिस्सा था तो उसको सबसे टॉप पे हम लोग पलट के यूज़ करेंगे ताकि कम क्रीम में भी हमारा काम अच्छा हो और प्रॉपर फिनिशिंग दिखे। तो इस तरह से यहाँ अब मैं क्रीम को अप्लाई कर रही हूँ। मैंने दो फ्लेवर में जो क्रीम को तैयार करके रखा था तो स्ट्रॉबेरी वाली क्रीम को मैंने अप्लाई कर दिया। अब टॉप वाले हिस्से में मैं सारे मैंगो वाले क्रीम को अप्लाई करने वाली हूँ। और यहाँ पर मैंने क्या किया कि पिंक और जो हमारा येलो कलर का था क्रीम, दोनों को बचे हुए पार्ट को मैंने मिक्स कर दिया और इस तरह से एक अलग कलर की इफ़ेक्ट आ रही है हमारे केक के ऊपर। तो यहाँ अब अच्छी तरह से कवर कर लेना है अपने केक स्पॉन्ज को। और आज की ये जो सस्ती बजट वाली हमारी केक है वो कुछ इस तरह से तैयार होने वाली है। अब प्लेन स्क्रैपर से इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे, शार्प कर लेना है अपने केक को और ऊपरी हिस्से में जो भी एक्स्ट्रा क्रीम होगा उसे भी हम कट करके हटा लेंगे। तो बड़ा ही आसान है दोस्तों, आप भी मेरी तरह घर बैठे एक अच्छे ऑर्डर को टाइमली प्रिपेयर कर सकते हैं, डिलीवर कर सकते हैं। तो घर के काम के साथ साथ आप कुछ अर्न करना चाहते हैं तो इस तरह की रेसिपी के लिए बने रहिए मेरे चैनल में। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो I request मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए और कहीं से भी आपके लिए फ़ायदेमंद हो तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी आपके मन में हो, कोई भी क्वेश्चन हो तो प्लीज़ मुझसे ज़रूर पूछें, मैं जहाँ तक पॉसिबल होगा उसका आंसर करूँगी। और इस तरह से टू डी नोज़ल में मैंने डाल दिया क्रीम को और लेफ़्ट ओवर क्रीम से इस तरह यहाँ पर हो गई मेरी ये डिज़ाइन रेडी। और अब बर्थडे बॉय का मैं नाम लिख रही हूँ। नाम लिखने के लिए मैंने यहाँ चॉकलेट का यूज़ किया है। डार्क चॉकलेट को मेल्ट करके मैंने piping bag में ले लिया है और इस तरह से बर्थडे बॉय का नाम लिख दिया। अब इसमें जाएगा एक बर्थडे टैग और कुछ चॉको चिप्स और कुछ एडिबल कलरफुल स्प्रिंकल से मैं इसका डेकोरेशन लगाने वाली हूँ। तो एकदम से आसान वाली केक डिज़ाइन है, एकदम आसान वाली रेसिपी है और सिर्फ 5 मिनट में तैयार होने वाली केक डिज़ाइन है, जिसे आसानी से आप भी घर बैठे तैयार कर सकते हैं। तो इस तरह से आज मैंने अपने ऑर्डर को किया है कंप्लीट। और ऑर्डर छोटा हो या बड़ा, बड़े ही दिल से हम होम बेकर इस काम को करते हैं और एकदम से फ्रेश चीज़ें अपने कस्टमर को प्रोवाइड करते हैं ताकि हमारे पास हमेशा ऑर्डर आता रहे। और जितना ज़्यादा ऑर्डर आएगा उतना ही ज़्यादा हम अपने वाईटी फैमिली मेम्बर्स के लिए वीडियो बना पाएंगे और अपलोड कर पाएंगे। तो इसी तरह की रेसिपी के लिए बने रहिए मेरे चैनल में। मिलती हूँ मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।